हे स्टूडेंट्स, अगले 90 सेकंड में हम pH टॉपिक के बारे में जानेंगे कि pH हमें कैसे हेल्प करता है टू डिटरमाइन कि मेरा गिवन सोल्यूशन स्ट्रॉन्ग एसिड है, वीक एसिड है, स्ट्रॉन्ग बेस है, वीक बेस है। ठीक है, pH का जो स्केल है सोरेनसन ने दिया था और ये हमें 1909 में मिला था। उसने बोला ये एक मैथमेटिकल स्केल है जिसकी वैल्यू 0 से 14 तक जा सकती है और आप इस वैल्यू को कैसे निकालते हैं एक फॉर्मूला की हेल्प से जो आपके सिलेबस में नहीं है बट उसका कंक्लूजन आपके सिलेबस में है कि जो pH है हाइड्रोजन आयन के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। एक सोल्यूशन के अंदर हाइड्रोजन आयन जितने ज्यादा हो गए मतलब वो उतना ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड है, मतलब उसका pH उतना ही कम है, लीस्ट है। तो इस स्केल में देखिए यहाँ पे मेरी वैल्यू सबसे कम है, मतलब वो एक बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड है। अब अगर हाइड्रोजन आयन थोड़े से कम हुए मतलब pH थोड़ा सा और ज्यादा होना शुरू हो गया। हाइड्रोजन कम होने का मतलब एसिड थोड़ा सा माइल्ड हो गया, फिर थोड़ा और वीक एसिड होता चला गया। ठीक है, और उसने ये भी बोला कि अगर आपको OH आयन के टर्म्स में देखना है, जो मुझे एक बेस बताता है, बेस मतलब जितना स्ट्रॉन्ग बेस मतलब उतने ज्यादा OH आयन, जितने ज्यादा OH आयन है मतलब उसका उतना ज्यादा ही pH वैल्यू है। यानी कि सबसे मैक्सिमम pH वैल्यू यहाँ है, तो यहाँ पे जो बेस है वो सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग होगा क्योंकि यहाँ पे OH आयन सबसे मैक्सिमम होंगे। यहाँ पे स्ट्रॉन्ग हो गया, यहाँ पे थोड़ा वीक हो गया, आई मीन माइल्ड हो गया, और यहाँ पे थोड़ा वीक हो गया। लेकिन जब हम इस पॉइंट पे पहुंचते हैं 7 पे, तो 7 ऐसा स्केल है जहां पे हाइड्रोजन आयन और OH आयन इक्वल है। ठीक है, ना एसिडिक है ना बेसिक है। इधर जाओगे हाइड्रोजन आयन इंक्रीज करेंगे मतलब एसिडिक स्ट्रेंथ इंक्रीज करेगी, इधर जाओगे OH आयन इंक्रीज करोगे मतलब बेसिक स्ट्रेंथ इंक्रीज करेगी, लेकिन 7 पे आपका सोल्यूशन होगा न्यूट्रल। तो strong acid, mild acid, weak acid, neutral, weak base, mild base, strong base, that's the scale of 0 to 14 Sorensen scale. Colour आप उल्टी डायरेक्शन में याद रखिए कि एक यूनिवर्सल इंडिकेटर में वो कलर दिखाते हैं, वॉयलेट, देन ग्रीनिश, उसके बाद मेरा, uh, विबग्योर आप कैसे लिखते हो, वॉयलेट, इंडिगो, फिर आपके bluish colour, greenish, yellow, orange, red. तो ये वैरायटी ऑफ कलर वो आपको दिखाएंगे। I hope it's helping, do let me know.